बाई यहें पॉर्गों की चैंपियंग्स टॉफी की तैयारी बंदे गद्धे लगागर केच्छ प्रैक्टिस तो ऐसे कर रहे हैं जब फिल्डिंग करने ग्रांट उपर गद्धे लेकर ही उत्रेंगे अबे साले लोग जब जब आएसीजी का कोई बड़ा टूनामेंट आता है और कोई नों कोई चुतियाबा शुरू ही हो जाता है अब यहां बंदे चैंपियंग्स टॉफी के लिए गद्धे लगा कर केच्छ प्रैक्टिस कर रहे हैं और टी ट्वंटी वर्ल्ड कप से बाहर हो गया अब बुल पनाजिम भारत दूसरी बाच ही जोईडी क्रिकिट का आज़ी चेंपियन बन गया थे अब यह तरह भारत में टी ट्वंटी वर्ल्ड कप जीतने का जस्रम बनाया जा रहा था भाई पॉर्की किस बात की खुशी मना रहे थे ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हजार चब्वीश के लिए आपको अपडेट करें के पाकिस्तान क्वा लेकिन इसके बावजित भी पॉर्कों को इतनी फेवर्स देता है मतलब हर लिहाज से उनको लाडला बनाया हुआ है यह बड़ी अच्छी बात कही है जैसा ही इंडिया वर्ल्ड कप जीता और जैसा मैंने कहा था कि मेरी भर्बूर सपोर्ट इंडिया के साथ है अगर पॉर्क बल्कए जोगलं के बारे में क्या भॉलू और भारत के लिए इस कदर नफ्रॉद बढली हूई है कि बंदे भारत के हार के जस्री की तैयारी में बैठे थे जिसे भी पॉर्गी को देखो हम फुल सपोर्ट है साथ अफरीका की तरहा मेरा दिल बोल रहा है कि साथ अफरीका को जीतना चाहिए अगर फाइनली जीत जाते हैं तो सही सेलिब्रेशन्स तब करेंगे भारत दूसरी बात ए-20 वाल्ड कप का चेंपियन बन गए से बड़ा अफसोस हुआ है जार दर डिजर्ब करते दे वो साथ अफरीका कर ले दे जीतना तो साथ अफरीका को चाही था पॉल्ड को साथ अफरीका के हार का इसकतर सदमा लगा तो बंदे अभी तक उससे उभन नहीं पा रहे बंदे इंडिया पर तो पूरे वर्ल्ड कप घपले वादी का आरोप लगाते ही रहे थे साथ अफरीका के हार के बाद उसके भी पीछे पर गए आउट अफरीका ने अपने पैरों पर खुद कुलाडी मार लागी छे विक्ते बाकी चार और बाकी 26 रंज और नहीं कर सके 24 बोल पर 26 रंज हों तो वह आप मैच चार्ज हैं इमने दो और पड़े हो तो टीम मैच जीती है जब 24 पर 24 चाहिए थे उसके बाद आप कैसे हार सकते हैं? इंडिया को फेवर देने के लिए ये पूरा वर्ल्ड कप खराब कर दिया है उनके सारे मैच इस नी यॉर्क में रखे गए गयाना में सेमी फाइनल इंडिया का ही क्यों रखा गया जब यादव ने कैच पकड़ा तो रोब अपनी पोजीशन से तीन चार इंच पीछे हुई भी थी बुमरा बड़ा नुक्सान दी है तो उसका बॉलिंग अक्शन भी चेक होना चाहिए इंडियन प्लेयर्स के चेहरे पर वो खुश ही नहीं थी कुछ का तो रोना मुझे ड्रामा भी लग रहा था कि जबदस्ती रोनी की कोशिश कर रहे हैं इंडियन प्लेयर्स का रोना ड्रामा होना हो लेकिन तुम पॉर्ड़ों का रोना रियल जरूर लग रहा है और पॉर्ड़ों अगर रोते रोते तुम्हारी आखों से आशू सूख गए हों तो यह लोग आखों में आशू लाने की दबा इसे बारवार प्लेय करके देख लेना अब बोलिए कैसे लग रहा है फाइनली रोधों के लड़ जगड़ के ऐंडिया यह टाइचल लेइगे ये कि भूध को प्रोफित कर दुख तो बहुत हो रहा हूए ना लगता है इंडिया ने शीर्टिंग की है अभी तेरे को जो उखड़ने का उखड़ ले मतलों खुद की टीम सूपरेट में ना पहुंचकर सीधे घर पहुंच गई और वंदिया पर जहर ना उगल कर जहर किस पर उगल रहे पूरे वल्डिकप में अनुविटन रही इंडिया लेकिन पहले पहले इंडिया के वल्डिकप जीतने का जखमु भरता उससे पहले उन्हें एक नया जखमु और मिल गया और वो जखमे था बीजिए द्वारा इंडियन टीम को दी जा रही प्राइज मनी का तो आई सी द्वारा दी गई लगवा सारे 20 करोर प्राइज मनी से क 225 करोर यह खबर सुनते ही पौर की सारा पैसा वाल कफ दोहजा चौबीस की चैंपियन भारती क्रिक्टी टीम पर पैसो की बारिश हो गई एक तरह पाकिस्तानी प्राइज मनी आवर अब तक इतनी जादा प्राइज मनी आवर अब जो है वो नहीं रखी गई टोटल प्राइज मनी है 11.25 मिलियन डॉलर मतले खुद की टीम की परफॉर्मेंस का पौरियों के पास कोई हिसाब नहीं नेकिन आइसीजी प्राइज मनी के रूप में कितने डॉलर देगा इसाब बरा रियाल रखते हो इन भिकारियों से आप उम भारत के हाथों पाकिस्तान की नाकाबल यकीन शिकस्त के जखम अभी तक ताज़ा है